हेलो फ्रेंड्स, आज की हमारी ये वीडियो अध्याय दो गैस चार्जिंग विधि की part-3 वीडियो है। मतलब कि अभी तक हमने इस वीडियो से पहले दो पार्ट्स को पढ़ लिया है। यदि जिसने भी इस वीडियो से पहले जो दो पार्ट बनाया गया नहीं देखा है तो वो लोग पहले जाएं और उस वीडियो को पहले देखें और उसके बाद जो है कि आप इस वीडियो को देखिए, तभी जा कर के आपको समझ में आएगा। उस वीडियो का लिंक जो है कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप पीछे के सभी वीडियो को भी देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं और आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि फ्रिज में जो सिस्टम होता है, फ्रिज का जो रेफ्रिजरेशन सिस्टम जो कि ठंडा करता है, उसको वैक्यूम किस तरीके से किया जाता है और उसमें गैस चार्ज कैसे करेंगे और फिर से जो है कि पिंच कैसे करेंगे। इन तीन क्रियाओं को आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको इस जो फ्रिज का जो सिस्टम है, जो रेफ्रिजरेशन सिस्टम है, उसके कंप्रेसर पर ये जो चार्जिंग लाइन है, चार्जिंग लाइन के बाद आपको एक कैपिलरी लगाना है। कैपिलरी इतनी पतली होनी चाहिए, मतलब बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं, पतला इतना होना चाहिए कि उसको हम आसानी से गैस चार्ज करने के बाद इसको हम पिंच कर सकें, मतलब दबा सकें। पिलास से दबाया जाता है या फिर इसको पीट करके चपटा कर दिया जाता है और उसके बाद यहाँ से काट करके इसमें फिर से वापस हम लोग वेल्डिंग करके इसको ठीक कर लेते हैं, मतलब बंद कर देते हैं इस रास्ते को। तो ये प्रक्रिया गैस चार्ज होने के बाद होने वाली है और ये आखिरी प्रक्रिया होगी। तो इसलिए यहाँ पर एक कैपिलरी लगा दिया जाता है। कैपिलरी के बाद यहाँ पर एक ये जो दिख रहा है भाग, इसको एनआरवी बोलते हैं। एनआरवी मतलब नॉन रिटर्न वाल्व होता है। इस वाल्व का बहुत ही बड़ा महत्व होता है इसमें। यदि आप किसी फ्रिज में पिंच करने की प्रक्रिया को नहीं करना चाहते हैं तो इस एनआरवी वाल्व को यहाँ चार्जिंग पाइप पर सीधे लगाइए बिना कैपिलरी का और उस एनआरवी वाल्व को वहीं पर छोड़ दीजिए। इसमें एक पिन होता है, यदि आपने पीछे वाले हमारे वीडियो को, कोर्स के सभी वीडियो को देखा होगा तो इसके बारे में आप जानते होंगे कि यदि ये पिन जब दबता है तो ये रास्ता खुल जाता है। इसको दबाने का काम, ये एक चार्जिंग पाइप होता है, मतलब रबर की गैस चार्जिंग, उसमें एक पिन होती है, इस पर कसते हैं तो ये वाला पिन दब जाता है और ये रास्ता खुल जाता है। यहाँ पर एक गैस चार्जिंग पाइप को लगाया गया है इस एनआरवी से और यहाँ से लगाने के बाद ये मैनीफोल्ड वाल्व है। मैनीफोल्ड वाल्व के सिंगल गेज वाला मैनीफोल्ड वाल्व है, आप डबल गेज का भी ले सकते हैं या सिंगल गेज का भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर सिंगल गेज का एक मैनीफोल्ड वाल्व है जहाँ पर एक कंपाउंड गेज लगा हुआ है। कंपाउंड गेज की सुई फिलहाल अभी शून्य पर है। इसके नीचे के तरफ 30 की रीडिंग दिखा रहा है, मतलब ये जो 30 दिख रहा है ये माइनस में कहलाता है और ऊपर जो है कि प्लस में जो है कि 10-20 इस तरीके से करते 200 के आसपास तक रीडिंग इसमें बनाया गया है। उसके बाद यहाँ पर एक वाल्व है जिसे हम इसको आवश्यकता पड़ने पर बंद कर सकते हैं। और उसके बाद ये जो दूसरी वाली लाइन है कंप्रेसर के, जो वर्कशॉप कंप्रेसर होगा अलग से जब हम लोग लगाएंगे उस कंप्रेसर के सक्शन लाइन से जोड़ा गया है। तो इस तरीके से हम कुछ अपना सिस्टम को जोड़ लेंगे। जोड़ने के बाद अब पहले हम ये जान लेते हैं कि वैक्यूम होता क्या है। वैक्यूम का मतलब होता है कि इस फ्रिज के जो पाइप हैं, जो रेफ्रिजरेटर के जो पाइप है रेफ्रिजरेशन सिस्टम के, उन पाइपों के भीतर जो बाहर की हवा घुस गई है उस बाहरी हवा को बाहर निकालना है, खींच करके बाहर निकालना। ये जो प्रक्रिया होता है, यदि आप बाहर की हवा को खींच करके बाहर नहीं निकालेंगे, जो पाइप के भीतर जमी हुई है, जो शून्य प्रेशर पर भरी हुई है, उसको यदि आप बाहर नहीं निकालते हैं तो जब भी हम इसके अंदर गैस चार्ज करेंगे तो वह हवा जो है गैस के साथ पूरे सिस्टम में घूमेगी। और हवा एक जगह ऐसा होता है जहाँ पर ठंडा होता है तो गैस तो ठंडा होने पर कोई असर नहीं पड़ता है, लेकिन जब वो हवा ठंडा होगी तो क्या होगा कि वह बर्फ़, मतलब पहले पानी में बदलता है, हवा जब ठंडा होता है उसका तापमान तो पानी में बदलेगा, और पानी जब और ज़्यादा ठंडा हो जाएगा तो वो बर्फ़ में बदल जाता है। और जब जैसे ही बर्फ़ जम जाता है पाइप के भीतर तो पाइप का रास्ता बर्फ़ के वजह से जाम हो जाता है। तो ये जो प्रक्रिया है, यदि आप उसको हवा को नहीं निकालेंगे तो बार-बार ये बर्फ़ का टुकड़ा अंदर पाइप के अंदर जमेगा और पाइप में जो है कि जाम हो जाएगा, तो गैस जो है कि चलना बंद कर देगी और कूलिंग ख़त्म हो जाएगा। तो इसीलिए गैस चार्ज करने से पहले ये वाला प्रक्रिया पहले आपको कर लेना है, मतलब वैक्यूम करना है एकदम ज़रूरी है कि आपको करना ही करना है। आप फ्लश जो प्रक्रिया है उसको जो चोक होता है उससे मैं कर सकते हैं, जो लीकेज वाली चेकिंग की प्रक्रिया है जब लीकेज सिस्टम में होता है तब कर सकते हैं, और नहीं तो जो ये वैक्यूम वाला प्रक्रिया है, वैक्यूम आपको हर हाल में सिस्टम का करना ही करना है। अब जो है इस तरीके से आपको समझ में आ गया होगा कि सिस्टम में वैक्यूम क्यों किया जाता है। ऐसे आपको पाइप को जोड़ लेना है, जोड़ने के बाद ये जो हमारा वर्कशॉप कंप्रेसर है, वर्कशॉप कंप्रेसर को ऑन करना है। और जैसे ही वर्कशॉप कंप्रेसर ऑन होगा, इसके सक्शन लाइन पर ये जो पाइप जुड़ी हुई है, इस सक्शन लाइन से जो पाइप जुड़ी हुई है, ये पाइप क्या करता है, ये वाल्व भी खोल देना है। जो ये हमारा जो मैनिफोल्ड वाल्व है, इसको भी हमें ओपन रखना है। ओपन रखने से क्या होगा कि ये जो रास्ता है, जो सिस्टम का पूरा लाइन है, इसके साथ जुड़ जाता है और सिस्टम के अंदर की हवा जो होती है, इस कंप्रेसर का ये जो चार्जिंग लाइन है, यहाँ से हो करके ये गैस चार्जिंग लाइन से होते हुए मैनिफोल्ड वाल्व से हो करके ये जो कंप्रेसर है पूरे सिस्टम के अंदर की हवा को खींच करके यहाँ डिस्चार्ज से बाहर के तरफ निकालता रहता है।
और ये जो प्रक्रिया है, आप इस कंप्रेसर के जगह पर सक्शन पंप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आपको बहुत ज़्यादा बेहतर वैक्यूम करना है तो आप यहाँ पर सक्शन पंप का इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो आपके वर्कशॉप कंप्रेसर से भी ये सारे काम आसानी से हो जाते हैं। ये वर्कशॉप कंप्रेसर से क्या होगा कि पूरा जो इसके अंदर का जो हवा होता है खींच करके ये डिस्चार्ज से बाहर के तरफ निकाल देगा। और जब बाहर के तरफ ये हवा निकालता रहेगा तो ये जो सुई है जो शून्य पर पहुंच गई है वो शून्य से नीचे के तरफ तीस तक आ जाएगी। और जब तीस तक आ जाएगी तो यहाँ जो वर्कशॉप कंप्रेसर का डिस्चार्ज लाइन है वो बाहरी हवा जो अंदर से हवा खींच रहा है वो हवा भी निकालना बंद कर दिया होगा। तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना क्या है कि ये जो मैनीफोल्ड वाल्व है, ये जो ओपन वाल्व है, इस वाल्व को बंद कर देना है। और बंद करने के बाद ये जो वर्कशॉप कंप्रेसर के सक्शन लाइन पर ये चार्जिंग पाइप लगी हुई है, इसको खोल करके कुछ इस चित्र के अनुसार आपको यहाँ पर एक रेफ्रिजरेंट का सिलेंडर जोड़ देना है। अब जो है हमारा वैक्यूम का प्रक्रिया हो गया। अब जो है कि इसमें हम दूसरा प्रक्रिया करेंगे गैस चार्जिंग की। गैस चार्ज करने के लिए हमें करना क्या होता है, अब उसके बाद जो है कि यहाँ पर हमारा ये कंप्रेसर होता है जो फ्रिज के अंदर लगा हुआ कंप्रेसर है वो रहेगा। और उस कंप्रेसर को ऑन करने से पहले हम क्या करेंगे कि एक बार ये जो रेफ्रिजरेंट का सिलेंडर है इसके ये वाल्व लग, जो लगा हुआ है इसको खोलेंगे और खोल करके ये जो पाइप है इसमें पाइप में हवा को मतलब जो रेफ्रिजरेंट है उसको भेजेंगे। और जैसे रेफ्रिजरेंट यहाँ पर आता है ये आगे नहीं बढ़ पाएगा क्योंकि ये जो वाल्व है बंद है, ये जो मैनीफोल्ड वाल्व है यहाँ पर बंद है। अब इसको करना क्या है कि इस पाइप में जो रेफ्रिजरेंट सिलेंडर से जुड़ा हुआ है, इस पाइप में रेफ्रिजरेंट है, इसको हल्का सा ढीला करते हैं। ऐसा क्यों किया गया है, ढीला करके जो इसके अंदर का गैस है उड़ा देते हैं और फिर वापस इसको कस देते हैं, मतलब बाहर निकाल देते हैं, फिर वापस उसको कस देते हैं। तो यहाँ पर कसने से पहले जो है कि इसको क्यों किया गया ऐसा, क्योंकि इस पाइप के भीतर जैसे हमने वर्कशॉप कंप्रेसर से इस पाइप को खोला था तो वैसे ही इस पाइप के भीतर बाहर की हवा घुस गई थी। उस बाहरी हवा को निकालने के लिए यहाँ पर इस पाइप को ढीला करना पड़ा मैनीफोल्ड वाल्व के जगह पर, और ढीला कर देंगे तो यहाँ से जो है कि गैस बाहर निकल जाएगी और वो गैस जो है कि हवा को ले करके बाहर के तरफ निकलती है। और हवा को बाहर के तरफ निकाल देने के बाद इसको पुनः टाइट कर दिया जाएगा, कस दिया जाएगा। और उसके बाद ये जो वाल्व है, जो मैनीफोल्ड वाल्व यहाँ पर लगाया गया है, इसके वाल्व को खोल दिया जाएगा। और खोलते ही इस पाइप में जो भी कुछ यदि गैस रहता है वो अब इस सिस्टम के अंदर जाना शुरू कर देता है।
अब जो है आप चाहें तो बिना कंप्रेसर को चालू किए हुए ही एक आध दो बार इस वाल्व को खोल करके, जो रेफ्रिजरेंट सिलेंडर पर वाल्व लगा है इसको खोल करके इसमें गैस भर सकते हैं, और या फिर आप इस कंप्रेसर को ऑन करके भी गैस को भर सकते हैं। लेकिन लास्ट में आपको ऑन करना ही है, आप शुरू में भी ऑन कर सकते हैं। कंप्रेसर को ऑन कीजिए जो फ्रिज के अंदर लगा हुआ है। कंप्रेसर ऑन होते ही अब जो है हमारा सिस्टम गैस चार्जिंग के लिए पूरी तरह से तैयार हो जाता है। और कंप्रेसर ऑन होने के बाद ये जो हमारा रेफ्रिजरेंट का सिलेंडर है, इसको वाल्व को, इस सिलेंडर के ऊपर जो वाल्व लगा है उसको आप खोलें फिर बंद करें, खोलें बंद करें। खोलने बंद करने का मतलब ये है कि पहले आप कम से कम 10 या 20 सेकंड के लिए इसको खोल करके रखिए, और जब आप इसको बंद करते हैं तो 1 से 2 मिनट के लिए बंद करके रखिए। तो ऐसा क्यों किया जाता है? क्योंकि जैसे ही आप 10 से 20 सेकंड के लिए गैस को खोलते हैं, ये जो सिलेंडर से गैस निकलती है वो बहुत अधिक प्रेशर के साथ इस कंप्रेसर के पिस्टन पर अपना दबाव बनाती है। यदि लगातार ये खोल करके छोड़ दिया जाए तो हमारा जो कंप्रेसर का पिस्टन है या कंप्रेसर कह लीजिए कि वो ख़राब हो सकता है। इस वजह से इस गैस के सिलेंडर को, केन को धीरे-धीरे खोला जाता है। और जैसे ही आप धीरे-धीरे खोलते हैं तो गैस धीरे-धीरे करते हुए इस सिस्टम के अंदर भरती रहती है। पूरा जो ये हमारा फ्रिज का सिस्टम है उसमें गैस भरती रहती है। और जैसे ये गैस भरना शुरू होगा, ये जो सुई है, जो कंपाउंड गेज की सुई पहले तो माइनस तीस पर रहता है, लेकिन जैसे जैसे आप गैस भरेंगे माइनस तीस से ऊपर उठेगा, पहले शून्य तक जाएगा और शून्य के बाद ये आगे ऊपर के तरफ बढ़ेगा। मतलब आप गैस भरते रहें, ये धीरे धीरे सुई ऊपर बढ़ते रहेगा। सुई को तब तक आप मतलब देखते रहिए कि कब तक इसको ऊपर तक ले जाना है। तो जब तक इसमें ये जो सुई है कंपाउंड गेज की 10 से 12 पाउंड के बीच न आ जाए तब तक आपको गैस को भरते रहना है। फ्रेंड्स, आपको एक बात और क्लियर कर लेना है कि इसमें यदि रेफ्रिजरेंट आर एक सौ चौंतीस एक सौ चौंतीस ए है तभी आपको इसमें 10 से 12 पाउंड भरना है। सबसे पहले तो आप ये जानिए कि फ्रिज के अंदर कितने गैसें चार्ज की जाती हैं। तो फ्रिज में कुल तीन गैसें ही होती है जिनको अलग-अलग फ्रिजों में चार्ज किया जाता है। ऐसा नहीं कि तीनों को एक ही बार चार्ज कर दिए, किसी गैस में कोई, किसी गैस में कोई। तो इस तरीके से पहला जो फ्रिज में गैस चार्ज किया जाता है मतलब आर एक सौ चौंतीस होता है, आर एक सौ चौंतीस ए। दूसरा जो रेफ्रिजरेंट है आर छः सौ ए और तीसरा जो रेफ्रिजरेंट है उसको एच सी बोला जाता है, मतलब कि हाइड्रोकार्बन।
हाइड्रोकार्बन। मतलब कि ये तीन गैसें ही होती हैं जो कि फ्रिज के अंदर डाली जाती हैं, चाहे किसी भी प्रकार का फ्रिज हो, छोटा बड़ा सभी प्रकार के फ्रिजों में इन्हीं तीनों गैसों में से किसी एक गैस का इस्तेमाल किया जाता है। तो यदि आप आर एक सौ चौंतीस ए रेफ्रिजरेंट को फ्रिज के अंदर चार्ज कर रहे हैं तो उसका जो ये जो सुई है कंपाउंड गेज की 10 से 12 पाउंड होना चाहिए। यदि आप आर छः सौ रेफ्रिजरेंट को चार्ज कर रहे हैं तो उस समय ये जो कंपाउंड गेज की सुई है माइनस तीस से लेकर के जीरो तक आना चाहिए, बस शून्य तक। या तो शून्य से आप एक पॉइंट अधिक कर सकते हैं, नहीं तो शून्य तक ही आप उसको रखिए। यदि आप हाइड्रोकार्बन गैस चार्ज करना चाहते हैं तो हाइड्रोकार्बन गैस को चार्ज करते समय ये जो सुई है आठ से दस के बीच में ही होनी चाहिए। तो इस तरीके से आप तीनों गैसों के बारे में जान गए होंगे कि तीनों गैसों का प्रेशर कितना किसी फ्रिज में हमें चार्ज करना होता है। एक बात और आप जान जाइए कि आर एक सौ चौंतीस ए जो रेफ्रिजरेंट होता है अज्वलनशील होता है, मतलब वो आग पकड़ने वाला नहीं है। आर छः सौ जो है ज्वलनशील है, हाइड्रोकार्बन जो गैस है वो भी ज्वलनशील है। तो यदि आप किसी फ्रिज में आर एक सौ चौंतीस ए रेफ्रिजरेंट चार्ज कर रहे हैं तभी आप गैस चार्जिंग जो लाइन है, मतलब कि हमारा जो कंप्रेसर का सी एल है, मतलब चार्जिंग लाइन है, उसको आप पिंच कर पाएंगे। आर एक सौ चौंतीस रेफ्रिजरेंट के साथ ही आप इसको पिंच करेंगे, अन्यथा यदि आप इन दोनों गैस मतलब हाइड्रोकार्बन या ये आर छः सौ डाल रहे हैं तो ये पिंच वाला जो काम है वो आपको नहीं करना है। यदि आप आर छः सौ और एच सी के साथ पिंच वाला काम करते हैं तो ये यहाँ पर आग लगने की संभावना बढ़ जाती है, क्योंकि थोड़ा सा भी यहाँ से लीकेज होगा तो आप इसको वेल्डिंग जब करते हैं तो वहाँ पर क्या हो सकता है, आग लग सकता है। तो इस वजह से आर एक सौ चौंतीस ए रेफ्रिजरेंट के साथ ही इसको पिंच करना चाहिए। तो ये तो हो गया गैस चार्जिंग की आप प्रक्रिया। गैस चार्जिंग को गैस के अनुसार ही सिस्टम के अंदर प्रेशर भरें और प्रेशर भरने के बाद अगला प्रोसेस होता है हमारा पिंच करना। पिंच करने की प्रक्रिया आप चाहें तो किसी फ्रिज में कर भी सकते हैं, यदि नहीं चाहे तो नहीं भी कर सकते। पिंच नहीं करने का कारण यह है कि आप यदि चार्जिंग लाइन पर एनआरवी लगाए हुए हैं तो आप उसमें पिंच करने का कोई प्रोसेस नहीं करें। यदि आप पिंच करना ही चाहते हैं तो आर एक सौ चौंतीस ए रेफ्रिजरेंट यदि चार्ज करेंगे तभी पिंच कीजिएगा। तो यहाँ पर ये जो कैपिलरी लगाई गई है आर एक सौ चौंतीस ए रेफ्रिजरेंट हमने इसमें चार्ज कर दिया और उसके बाद जो है कि यहाँ इस कैपिलरी को हमें पिंच करने की ज़रूरत है। तो क्या करना है, सबसे पहले इसको प्लास से दबा दिया जाता है या इसके नीचे को कोई सपोर्ट दे करके इसको पीट करके चपटा कर दिया जाता है और इसके आगे से इस लाइन को जो एनआरबी लगा हुआ है यहाँ से इसको काट करके अलग कर दिया जाता है। ये सारा प्रक्रिया जो पिंचिंग की प्रक्रिया है, सिस्टम में जो कंप्रेसर है उसको चालू रहते समय ही ये काम करना है। यदि आप इस कंप्रेसर को बंद कर देते हैं तो इधर का जो सी एल लाइन जो है, इधर का जो प्रेशर होता है ज़्यादा हो जाएगा, बढ़ जाएगा, जिसके वजह से ये पिंचिंग का प्रक्रिया नहीं कर पाएंगे आप। तो इस वजह से कंप्रेसर को चालू रहते समय ही ये काम करना चाहिए। तो यहाँ से इसको काट दीजिए और काटने के बाद यहाँ पर इसको वेल्डिंग गन से गर्म करके वेल्ड कर दीजिए और इस तरीके से आपके फ्रिज के अंदर गैस चार्ज हो जाता है पूरा प्रक्रिया के साथ। पांचों प्रक्रिया को करने के बाद आप इसमें गैस चार्ज कर सकते हैं। बहुत ही आसान प्रक्रिया है, लेकिन जब यदि आप उसको नहीं समझेंगे तो नहीं कर पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।